हे गाईज वेल्कम बैक तो मैं चानल लाइफस्टाल विद आफरेंग तो आज मैं आप लोग के साथ लेकर आए हूं कि हम लोग घर पर खुद से ही नेल एक्स्टेंशन कैसे कर सकते हैं वह बिल्कुल एजी वे में चले वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने यहां आप लोग को दिखा रहे हूं कुछ टाइपस अफ नेल्स जिसे कि यह लोकल मार्केट में बहुत ही एजी ली आवलबल होता है यह जो है वह 15 से 20 रुपीज के कॉस्ट नाता है या आपको किसे भी जनल स्टोर पे और मेकप स्टोर पर मिल जाएगा और यह एक और सेम पाके मुल्पीज के आपको किसी देख सकते हैं किसे लगाना बहुत इसी होता है यह इस्टिकर से इसी को सकते हैं प्रेस पैनी कर सकते हैं अज अजो कि पास एक cela है yen कोई भी नेन ग्लू ना हे या निल स्टिकर नहं तो सद्सक्राइब घेरी करें तो आज में इसके लिए आपको एक ट्रिक बताने जाए हूं को यह The पैरेंट नेल पॉलिश या फिर कोई भी निल पॉलिश अप ले सकते हो तो चलिए विडियो स्टाट करते हैं यह मैंने नेल्स निकाली हैं अपने हैंड्स के लिए आप अपने नेल्स के साइज के साब से अपने नेल्स को चूज कर सकते हो यहां पर पहले मैंने अपने हैंड्स को मस्ट्राइज किया है अब देखिए यहां पर हम लोग जो नेल पेंट है उसे अपलाई करेंगे अपने नेल्स पर और जो नेल्स है उससे प्रेस करेंगे आप इसे पहले जैसे position set कर लें और इसके बाद इसे आपको एक से डेर मनाट के लिए आपको उसे प्रेस किये रखना है ताके क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारा nail paint होता है वो sticky होता है और जब हम लोग इसे apply करते हैं तो हमारे nails जो है वो इसमें stick कर जाते हैं वो बिल्कुल एक nail glue कवर करते हैं बस आप इसे apply करें उसे press करें कुछ देह तक and you are easy to go अगर आपको थोड़ा भी doubt है कि यह निकल जाएगा ताप पहले थोड़ा सा जो nail paint है वो अपने nails पर भी apply कर लें जैसे मैं हैं पर कर रहे हूं और अपने nails पर भी apply कर लें दोनों nails पर और इसे stick करें कुछ देर तक tightly आपको प्रेस के रखना है कि यह आपर मैं final touch up दे रही हूं आपको दिखाऊंगे यह कितने अच्छे supply हो जाता है अगर आपको चानक से किसी party function में जाना है आपके पस नहीं है तो आप इसे easily apply कर सकते हो बिल्कुँद घर पे खुद से ही और यह easily आपके hands पर five to six hours अराम से रहेगा means अगर आप पार्टी में जारे तो वह easily रहेगा बहुत अच्छा एडिया है घर बैटे इतना चाहा है it's very easy guys please आप इसे जब ट्राइ करें